सबको बिना बताए घर से बाहर कहाँ गई थी? इस बात का जवाब तो दे सकती हो ना?
हम ये लेने गए थे। हमने हमारी सहेली को गांव के बाहर बुलाया था ताकि ये नोट्स ले सके। घर पे इसलिए नहीं बुलाया क्योंकि हम नहीं चाहते कि वो इस घर का माहौल देखे और कोई भी हमारे कारण आप सब पर कोई सवाल उठाए। लेकिन हम देख रहे हैं कि हम थोड़ी देर के लिए घर से बाहर क्या गए, आप सबने तो सवालों की झड़ी लगा दी है। हम जानते हैं हमारी इस घर में कोई खास अहमियत नहीं है और हम चाहते भी नहीं हैं, लेकिन इतना विश्वास रखिए आप सब कि हमारे कारण आप लोगों पर कोई सवाल नहीं उठाएगा। और किसी को कुछ पूछना है?
आगे से हमेशा सच बोलना है, लेकिन सही समय पर और सही तरीके से।
मंत्री, हमको लंदन जाने वाला सारा यात्री का नाम चाहिए। दिखाइए अपना पावर, बहुत अर्जेंट है।
जी वो काली पहलवान लाइन पर है।
एकदम भगचोनर है कार्य काली। हरामखोर, अपहरण नहीं करना है, ढूंढना है। दामाद है वो हमरा, समझा?
चप्पा चप्पा छान मारे हैं, रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, हर कोना कोना पर हमारा आदमी लोग खड़ा है, लेकिन अनुराग बाबू का कोनो पता ही नहीं चल रहा है।
आज हमको रागिनी का कमी बहुत खल रहा है। 2 मिनट का काम था उसके लिए ही।
रागिनी के बाबूजी, उस दिन हम इसी दिन के लिए डर रहे थे, अब देख रहे परिणाम।
परेशान मत होइए आप, 2 घंटा में ढूंढ निकालेंगे हम अपना दामाद को। हमरे ताकत का अंदाजा है ना आपको?
आपका ताकत का अंदाजा है हमें। हमें यह भी पता है कि कुछ भी करके आप अनुराग को ढूंढ लेंगे और सीधे रागिनी के बगल में बैठा देंगे। पर ये सोचा, जो आदमी उसके सुख के साथ नहीं है वो उसके दुख में पास कैसे रहेगा?
का बात है विद्वान,
क्या बोले अम्मा, हम तो सोचे थे कि बेटा पढ़ लिख के आएगा, पूरा पूरा घर संभाल लेगा, पर ये तो पहला मुश्किल में ही भाग गए। शायद हमारा ही दोष है, हम उसे विद्या तो दिलाते रहे पर संस्कार नहीं दे सके।
इतना जल्दी किसी नतीजे पर पहुंचना सही नहीं है। वो कहते हैं ना, आदमी बुरा नहीं होता, उसका समय अच्छा या बुरा होता है। और बुरे समय को थोड़ा समय दे दो तो वो चला भी जाता है। थोड़ा इंतजार कर लो, सब सही होगा। और हमारा अनुराग तो ई घर का मान है, देखना वो ई घर को बहुत आगे तक ले जाएगा।
सासू माँ, बहुत हुआ, हमसे और इंतजार नहीं हो रहा है। हम खुद ही अपने मिस्टर को लेकर आएंगे।
चलना। अरे बहुरानी, ये कहाँ तरीका है अनुराग? ऐसे भी कोनो घर से भागता है का?
नहीं मां, ऐसे घर छोड़ के कोई नहीं भागता, और ना ही मैं भागना चाहता था, क्योंकि मुझे मजबूर किया गया इसलिए मैं भागा।
अरे किसने तुमको मजबूर किया है?
उन सब ने मजबूर किया है जिनके लिए मैं लंदन से भाग के यहां आया, और सबसे ज्यादा मुझे आपने मजबूर किया है मां, आपने।
आप सबके एक बार कहने पे मैं वहां से अपना फ्यूचर, अपना करियर, अपना सब कुछ छोड़ के यहां पे आ गया। एक अच्छी खासी जिंदगी मैं वहां जी सकता था, लेकिन नहीं, मुझे आप सबके अरमानों की परवाह जो थी, सब छोड़ के आपके अरमानों के लिए यहां चला आया। लेकिन यहां क्या हुआ? यहां मेरे अरमानों की अर्थी सजी हुई थी। क्यों? क्योंकि मेरे फ्यूचर के साथ साथ आप सब इस घर का फ्यूचर बदलना चाहते थे। जो लड़की मेरी जिंदगी में कभी मेरे लायक हो ही नहीं सकती है, मेरी मजबूरी को भगवान की मर्जी बना दिया। मुझे तो उससे भी माफी मांगने का मौका नहीं मिला जिसका मैं असली में गुनहगार हूं। और उन सब के बाद आज जो कुछ भी हुआ उसे घर से भागना नहीं कहते। मैं खुद से भाग रहा था, दूर हो जाना चाहता था ऐसे रिश्ते से जिसे मैंने नहीं बल्कि मेरी बेबसी ने चुना है।
लेकिन हम तो आपको अपनी खुशी से चुने हैं ना, फिर हमें काहे दुख दिए? और हमें दुख दिए तो दिए, अपने घर वालों का भी बीपी ना ऊपर नीचे कर दिए हैं आप।
अपनी खुशी? What do you mean by अपनी खुशी? रिश्ता सिर्फ एक की खुशी से नहीं होता, दोनों का उसमें खुश होना बहुत जरूरी है। लेकिन मैं तुमसे ये बात क्यों कह रहा हूं? ये सब बातें तुम्हारी समझ से बाहर है।
चलो ठीक है, अभी पता करो कि वो कितना घंटा घर से बाहर था और कहां था और कौन कौन उसका मदद कर रहा था। अनुराग अपने घर वापस आ गया है, अब कोनो चिंता का बात नहीं है।
ये रागिनी के लिए वापस आया है या सिर्फ अपने घर वापस आया है, ये कैसे पता करेंगे रागिनी के बाबूजी?
अब ये तो उसी से पूछना पड़ेगा। पगफेरा का बात कर रही थी ना आप?
जी।
हाँ तो बुलाइए कल अपना बेटी और दामाद को पगफेरा का रस्म के लिए।
ठीक है।
सुनिए, वो Srishti अभी भी हमारा फोन नहीं उठा रही।
आप बिना सुरेखा जी, अरे अब उसका ससुराल उसके लिए ज्यादा जरूरी हो गया है, व्यस्त हो गई होगी वो वहां। अभी हम खुद ही फोन लगाएंगे उसको, तब आप बतिया लीजिएगा, ठीक है ना?
देखिए, बात करने भर का बात नहीं है, पगफेरा के लिए भी तो उसे बुलाना है ना।
अरे हाँ भाई, हम तो भूल ही गए, शादी के दूसरे दिन के बाद ही तो बेटी को बुलाया जाता है घर में। अरे बेटा सुमेर।
हाँ बाबूजी।
अरे भाई जल्दी से तैयारी कीजिए अपने बहन को लाने पग फेरा के लिए।
लेकिन बाबूजी हम कैसे जाए और कहाँ मुंह लेके जाएंगे?
काहे?
बाबूजी आपको लगता है वो आएगी हमारे साथ? बहुत नाराज होके गई हूं हम सबसे।
सुमेर बेटा, बेटी की शादी के बाद उसका रिश्ता अपने मायके के साथ बहुत मजबूत हो जाता है। शादी के बाद जब कोई भी बेटी अपने ससुराल जाती है तो उसे उसकी मायके की मिट्टी तक से प्रेम हो जाता है। तुम जाने की तैयारी करो, हमें पूरा विश्वास है हमारी Srishti जरूर आएगी।
घर तो वो होता है ना भैया, जहाँ सबकी खुशियों का ख्याल रखा जाता हो। कहाँ है हमारा वो घर? हम कहीं नहीं जाएंगे। जहाँ आप सबने हमें भेजा है हम वहीं रहेंगे।
पर माँ कह रही थी कि रस्म बहुत जरूरी है।
पापा ने हमारा कन्यादान कर दिया है भैया, अब हम उस घर के नहीं रहे, तो इसीलिए अब कोई रस्म मायने नहीं रखती। और भैया, वो माँ कहती है ना कि बेटी के ससुराल का पानी तक नहीं पीते, तो अगर आप इसे हमारा ससुराल नहीं मानते हो तो हम आपके लिए पानी लाएं।
हाय बाप, ये सुनो, ससुराल में खड़ा होके कोई ऐसे अपने भाई से कैसे बात कर सकता है, बताओ तो। हमारा तो छोटा भाई था तभी हम अपने घर में भी कभी उससे ऐसे बात नहीं किए थे।
नमक से नमक नहीं खाया जाता, गुस्से को हराने के लिए प्रेम का जरूरत होता है। बहुरिया, ये पग फेरा की रस्म का बहुत मान होता है। वो बेटी बहुत भाग्यशाली होती है जो पग फेरा करती है, और वो माँ भी जो पग फेरा देखती है।
लेकिन हमारे भाग्य में तो वो भी नहीं था।
हाँ बहू, जानती हो हमारी जो अम्मा है ना, रोज सुबह मिठाई का एक टुकड़ा प्रसाद के नाम पे थमा देती है हमको, और हम भी उसे लड्डू समझ के खा लेते हैं। इससे माँ का धर्म भी हो जाता है और हमारा कर्म भी। हम दोनों माँ बेटे एकदम खुश। बेटा अगर वैसे ही तुम अपना घर जाओगी ना तो घर वाले उसे पग फेरा समझ के बहुत खुश हो जाएंगे, और तुम अपना जरूरी सामान लेके आ जाना। अब जैसे अभी कल सुबह गई थी ना अपना सहेली के पास नोट्स लेने, वैसे ही पग फेरा के बहाने अपना सारा जरूरी किताब लेती आना। क्या? हाँ ब्रिज।
हाँ भैया।
गाड़ी मंगा दो बहू पग फेरा के लिए जाएगी।
जी। जी।
अब कैसे तैयार करें इनको जाने के लिए, और अभी हम कुछ पखेड़ा भी नहीं करना चाहते। ऐसा क्या करे कि हमारे मिस्टर राजी हो जाए।
अनुराग, वो पराग बाबू आने वाले हैं रागिनी को पगफेरा के लिए ले जाने। ये विधि में ना बहू और बेटा दोनों का होना बहुत जरूरी है।
तो आप मुझसे क्या चाहती हैं?
हम चाहते हैं कि तुम रागिनी के साथ अपना ससुराल जाओ। देखो अनुराग, हमारा आपस में जो कुछ भी हो रहा है ना, ये सब बात रिश्तेदारों तक नहीं पहुंचना चाहिए। अगर तुम नहीं गए ना तो उन सबको बेमतलब का बात करने का मौका मिल जाएगा।
माँ, मैं दौलत के तराजू में तोला गया सामान हूं जिसे कोई भी यूज कर सकता है। और सच बताऊं तो अब मुझ में वो बेटे दामाद ऐसी कुछ फीलिंग्स ना रही नहीं। इसलिए प्लीज माँ, आप मुझे कुछ ऐसा करने के लिए मजबूर मत कीजिए जिसमें मेरी खुशी ना हो।
अरे तुम्हारा खुशी के लिए ही तो हम वकील बाबू के घर का रिश्ता मान लिए थे ना। ये सब जो कुछ भी हुआ है ना वो होनी है, उसका स्वीकार तुम भी जल्द से जल्द कर लो।
अरे भाई, अब आपके बारे में हमको पता नहीं था ना, और फिर शादी ब्याह में एक दूसरे से मुलाकात भी नहीं हुआ।
तो जान पहचान तो हुआ ही नहीं, इसीलिए बस हम भूल गए।
खड़े हो,
अरे का कर रही हो तुम?
पैसा निकालो।
ये आप रखिए, आपका जो मन करे आप ले लीजिएगा।
अब तो खुश हो?
हाँ, हम इतना में काम चला लेंगे। बाकी अगला बार जब आइएगा ना तो छोटकी भौजी के लिए भी कुछ लेके आइएगा, काहे कि अब उनके घर से तो कुछ आने से रहा।
दुलारी, ये का फालतू का बात कर रही हो? कहाँ का कहना चाहिए कुछ होश नहीं रहता तुमको।
भाग रहे थे? अच्छा चलो भागो भागो, हम भी देखे कैसे भागते हो। बंदूक दे छेदी।
लीजिए दीदी।
आज इस कुकुर मुता को बेखुन पहुंचा ही देते हैं।
बहुत मिस्टेक हो गया हमको, हमें बख्श दीजिए प्लीज।
इसमें क्या है छेदी, देख क्या है इसमें, देख।
कुछ नहीं
क्या है इसमें बताइए।
अरे कुछ
तू जमीन का डील कहीं और कर रहा था? मन तो कर रहा है गाड़ी से बांध के ना पूरा पकफेरा करे, पर उसमें क्या है ना कि हमारा सगुन बिगड़ जाएगा। चल बैठ गाड़ी में, आज तुम्हारा हिसाब जो है ना वो हम नहीं हमारे बाबूजी पूरा करेंगे।
<laughs> माफ कर दीजिए हमको, बहुत भारी गलती हो गई हमसे।
बैठ गाड़ी में।
रागिनी, हर जगह तमाशा करने की जरूरत नहीं है, प्लीज आने दो उसे।
ए, हमारे मिस्टर आज पहली बार हमसे कुछ मांगे हैं। चलो छोड़ दिया, भागो। अरे जा ना,
भागिए भागिए।
चले।
ये लो। अरे आप यहां क्यों बैठे हैं, आप गए क्यों नहीं?
हम रागिनी जी को अच्छी तरह से जानते हैं, यहाँ से भागते तो कहीं और पकड़े जाते। अब हम आपके साथ ही चलेंगे, अब हमारा फैसला विकराल जी ही करेंगे।
पहले से इस घर में बहुत बवाल मच चुका है, अब कोई नया मुसीबत हमसे बर्दाश्त नहीं होगा।
कहा है भाई, हम कोनो मुसीबत का नहीं, अपनी अपनी बहन का बात कर रहे हैं श्रीमती जी। वही बहन जिसके पति के वजह से आज आपका लड़का आपके सामने खड़ा है, समझिए आप।
लीजिए देवर जी, आप भी सुन लीजिए। इतना अपना मन का करके भी इनके मन को चैन नहीं मिल पा रहा है कि अब रोहिणी को भी इस घर में लाना चाह रहे हैं। लगता है मान अपमान सब कुछ भूल बैठे हैं।
भैया हमको समझ में नहीं आ रहा कि आप ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं। आप भुला गए होंगे पर हमको सब याद है। वही के कारण ही पूरे पूरे जवार में, पूरे समाज में आपका उठना बैठना बंद हो गया था। जो कारिख पोत गई है ना आपके मुंह पे, आप भूल सकते हैं पर हम नहीं।
अच्छा छोड़ो, वैसे भी आजकल ये सब कहाँ होता है ना। तुम ये बताओ कि वहाँ तुम्हारे ससुराल में सब कुछ ठीक है ना? तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं है ना?
बेटी।
नमस्ते जी। वो क्या है ना कि आप लोगों ने Srishti जी का शादी हमरे साथ करा दिया ना, इसलिए थोड़ा नाराज हैं। लेकिन आप परेशान मत होइएगा कि हमारी दादी ने इनको समझाया है, तो इनका गुस्सा कुछ दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब क्या है कि थोड़ा टाइम तो लगता है ना।
विशु बाबू, आप भी अंदर कमरे में जाइए, हम आपके चाय नाश्ता का इंतजाम करते हैं।
हम ना Srishti जी के कमरे में नहीं जाएंगे। वो क्या है कि वहाँ अपने यहाँ भी हम उनके कमरे में ज्यादा नहीं जाते।
बाबूजी का है कि जो त्रिभुवन है हमें रास्ते में मिल गया था, तो सोचे कि आपके लिए गिफ्ट ले आते हैं। और वैसे भी बहुत लकी है हमारे लिए, जब भी मिलता है ना तो हमारे मिस्टर हमारे आसपास ही रहते हैं।
तो ऐसा है तो एक काम करते हैं, इसको तुम्हारा कमरा के बाहर बांध देते हैं। का जीजा जी?
सब का बात लगा रखा है, चलो अंदर चलो।
Welcome हमारे जीजा जी, जीजा जी welcome जीजा जी, जीजा जी welcome हमारे जीजा जी,
अरे अरे अरे
अरे don't do this.
हमारे जीजा जी, जीजा जी welcome जीजा जी।
अरे अरे अरे, हमारे दामाद को परेशान मत करो, चलो हटो हटो हटो। आइए।
चलिए।
इसको बांध के रखो, इसका हिसाब किताब बाद में करेंगे।
अब काकी, क्या बात है, काहे इतना परेशान लग रही हो?
नहीं अरे दिव्या, छोटकी फुआ सोच रही होंगी अपना बाल बच्चा के बारे में।
कुछ नहीं।
और का अनुराग बबुआ बीसू बाबू का तो शादी हो गया, अब ऐसे में छोटकी फुआ सोच रही है कि अगर उनका अपना कोई बच्चा होता तो उसका भी तिलक परीक्षा होता, होता कि नहीं। बाकी अब नसीब में ये सुख है ये नहीं है तो क्या करेंगे आप। और अगर ये बात नहीं सोच रही हो तो ये तो जरूर सोच रही होंगी कि अगर अपन कोनो बच्चा रहता और उसका बाराती को कोई माथा पर बंदूक रख के उठा लेता तभी क्या करती। बाकी छोटकी फुआ हम तो इतने कहेंगे कि आपका तो सबसे निमन है, न बाल न बच्चा और नींद पड़े अच्छा।
हम ऐसा कुछ नहीं सोच रहे थे दुलारी।
हम अपने मन से थोड़े कुछ कर रहे हैं, अब तुम्हारे चेहरा पर जो लिखा है वही ना बता रहे हैं।
दुलारी, अगर चेहरा पढ़ने का तुम्हें इतना ही शऊर होता तो शीशा के सामने खड़े होने का हिम्मत ना कर पाती तुम।
हाँ ठीक है कह रही हो फुआ के अम्मा, हमारा तो किस्मतें खराब है, तभी ना हम मुंह खोलते हैं चार लोग हमको कुछ कह देता है। ये हाल हमारा ससुराल में है, यहाँ भी यही हो रहा है। हम जा रहे हैं अपनी फुआ के पास, हमको कोई शौक नहीं है यहाँ रहने का।
दुलारी रुको, जाने से पहले हम तुम्हारा शंका समाधान कर ही देते। वो क्या है ना दुलारी, हमार 3 औलादे हैं, 2 बेटे और एक बिटिया। एक बेटे का नाम है अनुराग, दूसरे का नाम है विश्वेश, और ये बिटिया रानी है ना, इसका नाम है दिव्या।
हेलो, अरे भाई कैसा फाइल भेज दिया है आप, Download नहीं हो रहा क्या? अच्छा धन्यवाद, ठीक।
समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।
अरे वाह, गुस्सा और मुस्कान एक साथ, बहुत ही गजब ढा रही है। अब आप का देसो तो हम जूते उतार लें पहले, फिर बता देते हैं। अरे हुआ का, अनुराग को हम छोड़े घर, उसके बाद हम चले गए बिजनेस मीटिंग के लिए होटल। वैसे फंस गए काम में का कुछ याद नहीं रहा, लेकिन आपके चेहरे को नहीं भूले हम।
आपके ये सारे बहाने ना आप अपने पास ही रहने दीजिए, जाइए, हम नहीं बात करेंगे आपसे।
अरे भाई नाराजगी खत्म भी करिए, प्रेम से बैठिए हमारे पास, आइए। क्या हुआ, कौन बात परेशान कर रहा है का?
अनुराग बबुआ ऐसे घर छोड़ के काहे भाग रहा था?
अब विकराल सिंह की बेटी से शादी करेगा और बंदूक की नोक पे भागेगा नहीं तो क्या करेगा? लेकिन आप परेशान ना हो, हम समझा दिए, सब ठीक हो जाएगा।
हमरे भैया भी बहुत समझदार है, पर किस्मत का जो लेखा था सो ही हो गया। और बीसू को शादी से ज्यादा संभालने की जरूरत थी, वो तो शादी का मतलब भी नहीं समझता होगा। खैर, जो हुआ वो अच्छे के लिए ही हुआ होगा। सुनिए ना, हमें बीसू और अनुराग की बहुत याद आ रही।
इसमें कौन सी बड़ी बात है, लीजिए बात कर लीजिए, हम लगाएं आप लगाएंगी।
क्या सोच रहे अनुराग बाबू? खाना अच्छा नहीं लगा का? हम जानते हैं आप हमारी बात का जवाब नहीं देंगे, पर कुछ बात है जो हम आपसे करना चाहते हैं। हमारी रागिनी और आपका कोई मेल नहीं है, हमारा विश्वास कीजिए। हम पहले से इस शादी के पक्ष में नहीं थे, लेकिन शायद होनी बहुत प्रबल थी और उसका स्वीकार करना आपके लिए कठिन है। एक रात में मजबूरी के चलते जिंदगी कैसे बदल जाता है वो हम समझते हैं।
बात सिर्फ मेरी जिंदगी बदलने की नहीं है। उस रात एक जिद की वजह से 4 जिंदगियां बर्बाद हुई थी। Srishti जिससे मेरी शादी होने वाली थी।